एक बार लोहे की बुकान में अपने पिता के साथ काम कर रहे एक बालत में अचानक ही अपने पिता से कुछा, पिताजी इस दुनिया में मनुश्य की क्या कीमत होती है? पिताजी एक छोटे से बच्चे से ऐसा गंवीर सवाल सुनकर हैरान रह गए फिर में बोले बेटे एक मनुश्य की कीमत आपना बहुत मुश्किल है बो तो अन्मोल है बालक क्या सभी उतने ही कीमती और महत्वपून है पिताजी था बेटे बालक के कुछ पल्ले पड़ा नहीं उसने फिर सवाल किया तो फिर इस दुनिया में कोई गरीब तो कोई अमीर क्यों है किसी की कम इंच्चत तो किसी की जादा क्यों होती है सवाल सुनकर पिताजी कुछ दे तक शांत रहे और फिर बालक से स्टोयून में पड़ा एक लोहे का रोड लाने को कहा रोड लाते ही पिताजी ने पुछा इसकी क्या कीमत होगी बालक लगभग 300 रूपे पिताजी अगर मैं इसके बहुत से छोटे छोटे कीम बना दूँ तो इसकी कीमत क्या हो जाएगी बालक कुछ देर सोचकर बोला तब तो ये और महेंगा बिकेगा लगभग 1000 रूपे का पिताजी अगर मैं इस लोहे से घणी की बहुत सारे स्प्रिंग बना दूँ तो बालक कुछ देर सोचता रहा और फिर एकनम से उटसाहित होकर बोला तब तो इसकी कीमत बहुत ज्यादा हो जाएगी पिताजी उसे समझाते हुए बोले ठीक इसी तरह मनुश्य की कीमत इसमें नहीं है कि अभी वो क्या है बनकि इसमें है कि वो अपने आपको क्या बना सकता है बालक अपने पिता की बात समझ चुका था अगर आपको ये कहानी अच्छी लगी हूँ तो मेरे चैनल को लाइक कॉमेंट शेयर और सब्सक्राइब करें